हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल S.M.CLASSES में।
दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके NCERT science class ninth के चैप्टर 2 यानी कि क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, इससे रिलेटेड जितने भी आपके अभ्यास के प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को मैं सॉल्व कराऊंगा। तो मैं क्वेश्चन को सॉल्व कराने के साथ साथ उन्हें एक्सप्लेन भी करते चलूँगा ताकि आपको हर एक क्वेश्चन से जुड़े हुए जितने भी डाउट हैं वो क्लियर होते चले। तो आपके एनसीईआरटी बुक में चैप्टर 2 में जितने भी एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं मैं हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को पृथक करने के लिए आप किन विधियों को अपनाएंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चन दिए होंगे जिसमें कि आपको बताना है कि उनके अवयवों को कैसे अलग किया जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको एक पॉइंट बता दूं कि इससे रिलेटेड मैंने वीडियो आपके थ्योरी वाले सेक्शन में बना रखे हैं कि कैसे हम किसी भी पदार्थों को शुद्ध करते हैं, तो आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए। और उस वीडियो का लिंक मैंने आज के इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप थ्योरी वाले सेक्शन को देख सकते हैं। तो आप उन वीडियो को ज़रूर देखेगा ताकि उनसे जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चन हैं आप इजीली सॉल्व कर सकें। तो क्वेश्चन नंबर ए में है, सोडियम क्लोराइड को जल के विलयन से पृथक करने में, यानी कि जल से अगर हमें सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक को अलग करना है तो हमें कौन सी विधि अपनानी होगी। तो इसके लिए हम वाष्पीकरण विधि यानी कि इवेपोरेशन विधि को अपनाएंगे। तो वाष्पीकरण में हम करेंगे क्या कि जो नमक और जल का विलयन है उसे हम छोड़ देंगे, यानी धूप में छोड़ सकते हैं। तो जो जल है वाष्प के रूप में निकल जाएगा और बाद में आपको नमक ठोस रूप में मिल जाएगा। तो यह विधि कहलाती है वाष्पीकरण। तो समुद्रों से नमक इसी विधि द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो समुद्रों में होता क्या है कि समुद्र के किनारे जो होते हैं वहाँ पर क्यारियाँ बना दी जाती है और उसमें समुद्र के जल को इकट्ठा कर लिया जाता है। तो कुछ दिनों बाद क्या होता है, पानी वाष्प के रूप में निकल जाता है और उन क्यारियों में नमक बच जाता है। तो इस प्रकार से हम नमक को जल से अलग करते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर बी है, अमोनियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण से पृथक करने में, यानी कि हमको क्या करना है कि अमोनियम क्लोराइड और सोडियम क्लोराइड का मिश्रण है उससे हमें अमोनियम क्लोराइड को अलग करना है। तो यहाँ पर हम अमोनियम क्लोराइड को अलग करने के लिए एक विधि अपनाएंगे। उस विधि को हम बोलते हैं ऊर्ध्वपातन, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है सब्लिमेशन। तो ऊर्ध्वपातन होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं, फिर हमें ये समझ में आ जाएगा कि कैसे हम अमोनियम क्लोराइड को अलग करेंगे। तो जनरली हम किसी पदार्थ को यानी कि ठोस पदार्थ को गर्म करते हैं तो पहले द्रव में बदलता है, फिर द्रव से वह गैस में बदलता है। लेकिन ऊर्ध्वपातन में क्या होता है कि जब हम ठोस पदार्थ को गर्म करते हैं तो वो द्रव में न बदलकर सीधे गैस में बदल जाता है। यानी कि जब किसी पदार्थ को गर्म करने पर वह सीधे ठोस से गैस में बदलता है तो उस प्रक्रिया को हम कहते हैं ऊर्ध्वपातन।
ऊर्ध्वपातन का सबसे अच्छा उदाहरण है अमोनियम क्लोराइड और कपूर। जैसे आपने घरों में देखा होगा कि कपूर को जब हम गर्म करते हैं तो वो ठोस से सीधे गैस में बदल जाता है। तो जब अमोनियम क्लोराइड और सोडियम क्लोराइड के मिश्रण में हम गर्म करेंगे तो जो अमोनियम क्लोराइड है वो सीधे ठोस से गैस में बदल जाएगा और इसके गैस को ठंडा करके वापस हम अमोनियम क्लोराइड को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। जिससे क्या होगा कि सोडियम क्लोराइड पात्र में बचा रह जाएगा और अमोनियम क्लोराइड गैस के रूप में बाहर निकल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सी है, धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल से पृथक करने में। तो धातु के जो छोटे टुकड़े हैं उनको इंजन ऑयल से अलग करने के लिए हम छानन विधि यानी कि फिल्ट्रेशन मेथड का प्रयोग करते हैं। तो हम करेंगे क्या कि जो इंजन ऑयल में धातु के छोटे टुकड़े हैं उन्हें हम छानेंगे। तो जब हम छानेंगे तो जो इंजन ऑयल है वो द्रव रूप में अलग हो जाएगा और जो धातु के जो छोटे टुकड़े हैं वो ऊपर की ओर शेष रह जाते हैं। तो धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल से अलग करने के लिए हम छानन विधि का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर डी है, दही से मक्खन निकालने के लिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमें दही से मक्खन निकालना है तो उसके लिए हम किस विधि का यूज़ करेंगे? तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे अपकेंद्रीकरण यानी कि सेंट्रीफ्यूगेशन। तो सेंट्रीफ्यूगेशन होता क्या है, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है, आप ज़रूर वो वीडियो देखिए, वो एनिमेशन के थ्रू आपको वो बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो अपकेंद्रीकरण में होता क्या है, जब हम दही को किसी पात्र में रखकर मथनी के द्वारा मथते हैं तो उसमें उपस्थित जो वसा के कण होते हैं वो भारी होने के कारण अपकेंद्री बल के द्वारा तली में इकट्ठा होने लगता है। यानी कि जब हम मथनी से मथते हैं तो उसमें एक बल लगता है जिसे हम बोलते हैं अपकेंद्री बल। तो उस बल के कारण जो वसा के कण होते हैं वो भारी कण होते हैं वो नीचे बैठने लगते हैं और जो दही होता है वो हल्का होता है, यानी कि दही के जो अवयव होते हैं वो हल्के होते हैं, वो धीरे-धीरे पात्र में ऊपर की ओर जाने लगते हैं। तो जिससे हम क्या कहते हैं कि दही को अलग कर लेते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ई है, जल से तेल निकालने के लिए, यानी कि जल और तेल का मिश्रण हो तो उसे कैसे अलग करते हैं। तो इसके लिए मैंने आपको बता रखा है कि जल और तेल जो कि अघुलनशील पदार्थ है, अब जब दो अघुलनशील पदार्थ आपस में घुले होते हैं तो उसे अलग करने के लिए हम पृथक्करण कीप विधि का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा, दो अविलेय घुलनशील पदार्थों को आपस में एक दूसरे से अलग करने के लिए पृथक्करण कीप विधि का प्रयोग करते हैं। तो पृथक्करण कीप में होता क्या है कि जो जल होता है वो भारी होने के कारण नीचे होता है और जो तेल होता है वो हल्का होने के कारण ऊपर होता है। तो हम नल यानी कि पृथक्करण कीप में लगे हुए टोटी से क्या करते हैं कि जल को धीरे-धीरे अलग कर लेते हैं और बाद में ऊपर की ओर तेल बचा रह जाता है। तो यह विधि कहलाती है पृथक्करण कीप विधि, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं।
तो अगला क्वेश्चन है एफ, चाय से चाय की पत्तियों को पृथक करने में, यानी कि आपको बताना है चाय से चाय पत्तियों को हम कैसे अलग करते हैं। तो आप घरों में देखे होंगे कि जब भी चाय बनती है तो चाय से चाय पत्तियों को अलग करने के लिए हम उसे क्या कहते हैं, छानते हैं। तो चाय पत्तियों को अलग करने के लिए छानन विधि का प्रयोग किया जाता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। बालू से लोहे की पीन को पृथक करने में, यानी कि यदि बालू है और बालू में लोहे के ढेर सारे पिन हो तो उसे कैसे आप अलग करेंगे। तो बहुत सिंपल सा चीज़ है, हम सभी जानते हैं कि जो लोहा होता है वो चुंबक के प्रति आकर्षण बल रखता है, यानी कि चुंबक के प्रति क्या होता है, आकर्षित होता है। तो हम इसके लिए चुंबकीय पृथक्करण विधि का प्रयोग करेंगे। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एच है, भूसे से गेहूं के दाने को पृथक करने में, यानी कि भूसे में यदि गेहूं का दाना है तो उसके उसे कैसे अलग करेंगे, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं निष्पावन विधि। तो इस विधि में हम करते क्या है कि जब भूसे और गेहूं के मिश्रण को हम ऊपर से गिराते हैं तो जो भूसा होता है वो हल्का होता है और गेहूं के दाने क्या होते हैं, भारी होते हैं। तो भूसा हल्का होने के कारण वायु के बल के द्वारा कुछ दूरी पर जाकर गिरता है, जबकि गेहूं भारी होने के कारण नीचे की ओर गिर जाता है। और इस विधि को हम बोलते हैं निष्पावन विधि। तो आपने गाँव में देखा होगा कि गेहूँ को जब अलग किया जाता है भूसे से तो पंखे के सामने किया जाता है, जिससे कि क्या होते हैं, भूसे हल्के होने के कारण दूर तक चले जाते हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आई है, पानी में तैरते हुए महीन मिट्टी के कण को पानी से अलग करने के लिए, यानी कि पानी में अगर मिट्टी का कण है तो उसे हम कैसे अलग करेंगे, तो उसके लिए हम अपकेंद्रीकरण और वाष्पीकरण दोनों विधि का प्रयोग कर सकते हैं। यानी कि आप चाहे तो अपकेंद्रीकरण का यूज़ करें या फिर वाष्पीकरण विधि का प्रयोग करें। तो वाष्पीकरण आप जानते हैं कि वाष्पीकरण में क्या होता है, जल जो होता है वाष्प के रूप में चला जाता है और जो ठोस के कण हैं वो बचे रह जाते हैं। तो सेम उसी विधि का प्रयोग करके हम मिट्टी को अलग कर सकते हैं। वही हम बात करें अपकेंद्रीकरण की, जैसा कि मैंने बताया था कि अपकेंद्रीकरण में होता क्या है कि हम अपकेंद्रीय बल के द्वारा किसी भी पदार्थ को अलग करते हैं। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है वॉशिंग मशीन। तो वॉशिंग मशीन में सेम यही विधि का यूज़ किया जाता है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन के जे की ओर। पुष्प की पंखुड़ियों के निचोड़ से विभिन्न रंजकों यानी कि कलर को पृथक करने में, यानी कि हम पुष्प की पंखुड़ियों से जो रंग निकालें उसे हम कैसे अलग कर सकते हैं, तो उसके लिए मैंने आपको बता रखा है वीडियो में कि इसके लिए हम क्रोमेटोग्राफी टेक्निक का यूज़ करते हैं। तो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक होता क्या है, उसमें क्या होता है, क्रोमेटोग्राफ पेपर होता है या फिर हम कह सकते हैं एक फ़िल्टर पेपर होता है, और उस फ़िल्टर पेपर में हम कुछ दूरी पर निशान लगाकर वहाँ पर जो हम लोगों ने पंखुड़ी से कलर निकाला है उसको उसकी एक बूंद डाल देंगे और जब हम इसे पानी में रखते हैं तो पानी क्या होता है धीरे धीरे इसके ऊपर चढ़ता जाता है, यानी कि इस फिल्टर पेपर पर चढ़ता है और जैसे जैसे ये ऊपर जाता है तो अलग अलग कलर जो होते हैं अलग अलग दूरी पर अलग होते हैं। तो ये जो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक है, वो जल में घुले हुए जो अलग अलग रंजक हैं, उनकी विलेयता के आधार पर उन्हें अलग करता है। जो बहुत अच्छी तरह से जल में घुले होते हैं, यानी कि जिनकी घुलनशीलता, जिन कलर की घुलनशीलता जल में अच्छे प्रकार से होती है, वो नीचे की ओर रहते हैं ग्राफ में, और जो अच्छे प्रकार से नहीं घुलते, वो ग्राफ में ऊपर की ओर जाते हैं। तो यदि आपको इसे डिटेल में समझना है तो आप इससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है, वो वीडियो ज़रूर देखें, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। मैंने वीडियो में एनिमेशन के द्वारा हर एक टॉपिक को समझाया, तो आप उस वीडियो की हेल्प ले सकते हैं क्रोमेटोग्राफी टेक्निक को समझने में। तो दोस्तों, ये था हमारा पहले क्वेश्चन से जुड़ा हुआ जितने भी अभ्यास के क्वेश्चन थे मैंने उसे सॉल्व करा दिया। अगले वीडियो में हम इसके आगे के क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर टू से जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।